पार्टी बनाई थी, हमने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि देश भर से लोगों का इतना प्यार और इतना विश्वास मिलेगा इन आठ सालों में आपकी पार्टी ने दिल्ली में तीन बार सरकार बनाई है और पंजाब में मुख्य विपक्ष के रूप में उभर के आई है लेकिन आज मैं एक बहुत महत्वपून एलान करने जा रहा हूँ आने वाले 2022 के विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी उत्तर परदेश में चुनाव लड़ेगी दिल्ली में यूपी के बहुत भाहिभेन रहते हैं जब से दिल्ली में आम आदमी पार्टी की तीसरी बार सरकार बनाई गई है दिल्ली में रहने वाले कई यूपी के लोग मेरे पास आए यूपी से भी बहुत सारे लोग और बहुत सारे संगठन मेरे पास आ रहे हैं और कह रहे हैं जी आमाद्वी पार्टी को यूपी का चिनाव लड़ना चाहिए जो सुविधाएं आपने दिल्ली में दिये हैं वो यूपी में रहने वाले हमारे परिवारों को भी मिलने चाहिए मैंने उनसे पूछा कि हमारी छोटी सी पार्टी ये कैसे करेगी तो उन्होंने का जी यूपी की जनता अब इन पुरानी पार्टियों से बिल्कुल तरस्ट हो चुकी है यूपी के लोग ही आगे आएंगे आम आदमी पार्टी के साथ जुडेंगे और यूपी को अपनी जागीर समझने वाले इन बड़े बड़े जनताओं को हराएंगे यूपी में हर पार्टी की सरकार आई है लेकिन अपने घर भरने के सिवा किसी ने यूपी के लिए कुछ नहीं किया आज छोटी-छोटी सोविधाओं के लिए यूपी के लोगों को दिल्ली क्यों आना पड़ता है अगर कानपुर में रहने वाले किसी परिवार को अपने बच्चे के लिए अच्छा कॉलिज चाहिए तो उसे दिल्ली भीजना पड़ता है गोरखपुर में रहने वाले किसी गरीब परिवार को अपने माता-पिता का इलाज करवाना है तो उसे दिल्ली आना पड़ता है, आखिर क्यों, क्या भारत का सबसे बड़ा राज्य, भारत का सबसे बड़ा विकास शील राज्य नहीं बन सकता, विक्सित राज्य नहीं बन सकता, मैं पूछना चाहता हूँ, कि अगर दिल्ली के संगम विहार में महला क्लिनिक बन सकता है, तो क्या लखनओ के गोमती नगर में मुहलाक नीरिक नहीं बनाया जा सकता अगर दिल्ली के सरकारी अस्पताल देश के सबसे बहतरीन अस्पताल बन सकते हैं तो यूपी के सरकारी अस्पतालों की हालत इतनी खराब क्यों है अगर दिल्ली के लोगों को 24 घंटे बिजली मिल सकती है तो यूपी के लोग इतने लंबे लंबे पावर कट क्यों बरदास्त करें अगर दिल्ली के लोगों को मुफ्त बिजली मिल सकती है तो यूपी में लोगों को मुफ्त बिजली क्यों नहीं मिलनी चाहिए यूपी के लोगों के इतने जादा बिल क्यूं आ रहे हैं अगर दिल्ली के सरकारी स्कूलों में बच्चों को प्राइवेट स्कूलों जैसे सुविधाई मिल सकती है तो यूपी के सरकारी स्कूल इतने बदहाल क्यूं है अगर दिल्ली में महिलाओं की सुरक्षा के लिए हर महले में CCTV कैमरे लगाई जा सकते हैं तो यूपी में हर दिन हमारी बहनों के साथ दुशकर्म क्यों होते हैं यूपी में हमारी बहनों की सुरक्षा सुनिश्चित क्यों नहीं की जा सकती आज उत्तर प्रदेश को प्रगती की राह पे चलने से कौन रोक रहा है यूपी की गंदी राजनीती और भरष्ट नेता यूपी के लोगों ने हर पार्टी के लोगों पर विश्वास करके उन्हें मौका दिया पर उन पार्टियों ने लोगों की पीठ में चुरा घूपाया सरकारे आई, सरकारे गई मगर हर सरकार ने पिछली सरकार का ब्रष्टाचार का रिकॉर्ड तोड़ दिया यूपी के लोगों को अखिर में क्या मिला कुछ लोग पूछेंगे कि उत्तर परदेश में इतनी सारी पार्टिया आएं आम आदमी पार्टिया अलग से क्या लेके आएगी आज यूपी की राजनीती में एक ही चीज़ की कमी है सही और साफ नियत की और वो के वल आम आदमी पार्टिया के पास है इसी साफ नियत से हमने दिल्ली बदल के दिखाई है दिल्ली में हमने साबित कर दिया कि सरकारों में पैसे की कमी नहीं होती नियत की कमी होती है दिल्ली के लोग चाहते थे कि उनकी जिन्दगी बहतर हो उनके बच्चों को अच्छी शिच्चा मिले उनके परिवार को अच्छी स्वास सेवाई मिले उनको एक इमानदार सरकार मिले इसलिए दिल्ली के लोगों ने लगातार तीन बार दिल्ली में आम आदमी पार्टी को चुना ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि दिल्ली में लोगों को पहली बार काम होते हुए दिखा उन्हें एक इमानदार सरकार मिली जो उनके लिए उनके साथ मिलके काम करती है आज हर यूपी निवासी एक इमानदार और साफ नियत वाली सरकार चाता है जो केवल आम आदमी पार्टी दे सकती है इसलिए आम आदमी पार्टी 2022 के उत्तर पर्देश विधानसवा चुनाव लड़ेगी दिल्ली के लोगों ने आम आदमी पार्टी को एक मौका दिया था उन्हें आज आम आद्मी पार्टी से इतना प्यार हो गया कि दिल्ली वाले अब बाकी सारी पार्टियां भूल गए आप भी आम आद्मी पार्टी को एक मौका देके देखिए मैं यकीन दिलाता हूँ उत्तर परदेश वाले भी बाकी सारी पार्टियों को भूल जाएंगे नमस्कार